टीवी सीरियल Anupamaa Ki Kahani से अचानक ही वनराज गायब हो गया है। वहीं तोशु ने भी परिवार के लोगों को अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए हैं। दूसरी तरफ अनुपमा भी अनुज की खातिर मौत के मुंह से बाहर आ चुकी है। ऐसे में जल्द ही अनुपमा की जिंदगी में बड़ा बदलाव आने वाला है। अपनी इस रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे कि अनुज और अनुपमा के एक होने पर क्या-क्या बदलाव आने वाले हैं। गणेश उत्सव मनाने को कहेगी आध्या। आध्या अनुज और अनुपमा से गणेश उत्सव मनाने के लिए कहेगी। ऐसे में अनुज भी अपनी बेटी का मान रखने के लिए अपने हाथ से गणेश बनाएगा। गणेश उत्सव की तैयारी करेगी अनुपमा। अनुपमा भी गणपति बनाने में अनुज की मदद करेगी। इस दौरान अनुज और अनुपमा को साथ समय बिताने के लिए मिलेगा। अनुज अनुपमा को उसका मंगलसूत्र वापस करेगा। अनुपमा को प्रपोज करेगा अनुज। मौका पाते ही अनुज अनुपमा को प्रपोज कर डालेगा। अनुज दावा करेगा कि वो अपनी पुरानी गलतियों को सुधारना चाहता है। अनुज की बातें सुनकर अनुपमा चौंक जाएगी। अपना असली रूप छिपाएगी आध्या। अनुज और अनुपमा के साथ रहने के बाद भी आध्या नहीं सुधरेगी। आध्या अनुपमा से मन ही मन नफरत करने वाली है। हालांकि इस बार आध्या अपनी नफरत किसी के सामने जाहिर नहीं होने देगी। अनुज और अनुपमा को एक नहीं होने देगी आध्या। आध्या अनुज और अनुपमा को अलग करने के लिए हर तरह की चाल चलने वाली है। आध्या की वजह से अनुज और अनुपमा के बीच फिर से मतभेद होने वाले हैं। अनुपमा को नहीं लगेगी भनक। अनुज का प्रपोजल मिलते ही अनुपमा शादी की तैयारी में जुट जाएगी। अनुपमा को समझ नहीं आएगा कि आध्या उसकी दुश्मन बन गई है। शाह हाउस पहुंचेगी अनुपमा। अनुपमा शादी से ठीक पहले शाह हाउस पहुंच जाएगी। इस बार अनुपमा आध्या और अनुज के साथ अपनी पुरानी ससुराल जाएगी। अनुपमा को अपने घर में देखकर तोशु का दिमाग खराब हो जाएगा। अनुज के कान भरेगी आध्या। दूसरी तरफ आध्या एक बार फिर से अनुज के कान भरना शुरू कर देगी। एक बार फिर आध्या अनुज को यकीन दिलाएगी कि अनुपमा केवल अपने सगे बच्चे से प्यार करती है। इस अपडेट पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।